दिवाली पर दीपक जलाते समय भूलकर भी न करें ये गलती, ज्योतिषी से जाने नियम। Diwali 2023 दिवाली पर माता लक्ष्मी, भगवान गणेश और धन कुबेर की पूजा आराधना पूरे विधि विधान के साथ करने पर जातक की मनोकामनाएं जल्द पूर्ण होती है। इस दिन दीपक जलाने की परंपरा है, लेकिन दीप जलाने के लिए कुछ नियमों का जानना जरूरी होता। रात के अंधेरे को दूर करने वाला प्रकाश का पर्व दीपावली है। इस दिन घरों में दीप जलाकर दीपावली का त्योहार पूरे धूमधाम से भारतवर्ष में मनाते हैं। हिंदू धर्म में दीपावली का महत्व ज्यादा है। माना जाता है कि पहली बार दीपावली का पर्व भगवान श्री राम जब रावण का वध कर अयोध्या वापस लौट रहे थे, तब अयोध्या की जनता ने भगवान राम के स्वागत के लिए त्योहार मनाया था। इसके साथ ही दीपावली के दिन माता लक्ष्मी, भगवान गणेश और धन कुबेर की पूजा आराधना भी की जाती है। दिवाली पर माता लक्ष्मी, भगवान गणेश और धन कुबेर की पूजा आराधना पूरे विधि विधान के साथ करने पर जातक की हर मनोकामनाएं जल्द पूर्ण होती है। इस दिन दीप जलाने की परंपरा है, लेकिन दीप जलाने के लिए कुछ नियमों का जानना जरूरी होता है। आइए देवघर के ज्योतिषाचार्य से जानते हैं कि दीपावली के दिन दिए जलाने के नियम क्या है। इस साल दीपावली 12 नवंबर को मनाया जाएगा। इस दिन दिए जलाने की परंपरा है। दीपावली के दिन दिए जलाना शुभ माना जाता है। वहीं दिए जलाकर खाली जमीन पर भूलकर भी ना रखें, फिर चाहे वह घर के प्रवेश द्वार पर हो या फिर माता लक्ष्मी के समक्ष, इससे नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। दिए को जलाकर उसे आसन पर रखें, इससे सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। इसके साथ ही दीपावली के दिन दीप जलाकर पूरब दिशा में ही रखें। दिए के नीचे इन चीजों को बनाए आसन। खड़ा चावला हर शुभ कार्य करने से पहले आसन तैयार किया जाता है। दिए को चलाकर खाली जमीन पर नहीं रखना चाहिए। दिए को जलाकर खड़े चावल के ऊपर रखें, जो बेहद शुभ माना जाता है। दिए के नीचे रखे गए चावल दिए के आसन के समान होता है। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होंगी और आपकी किस्मत चमक जाएगी। रोली अक्षता दिए को जलाने के बाद दिए के नीचे रोली अक्षत जरूर रखें, इससे ग्रह दोष से छुटकारा मिलता है। दीपावली के दिन अगर आप दिए के नीचे इन दोनों को रखते हैं तो आपके ग्रह मजबूत होंगे।
दीपावली के दिन झाड़ू खरीदना होता है बेहद शुभ, जानिए इससे जुड़ी कुछ रोचक बातें। हमारे घरों में बहुत सी ऐसी चीजें होती हैं जिनसे कोई ना कोई vastu शास्त्र जुड़ा होता है। ऐसी ही एक वस्तु है आपके घरों में पाई जाने वाली झाड़ू। क्या आप जानते हैं कि साधारण सी दिखने वाली झाड़ू भी आपको धनवान बना सकती है? दीपावली को लेकर कई तरह की शुभ बातों को बताया जाता है। दीपावली जहां खुशियों और उत्साह को लेकर आती है, तो वहीं दीपावली पर खरीदारी को बेहद शुभ माना जाता है। दिवाली पर घर, ज्वेलरी आदि को लोग खूब खरीदते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दिवाली के दिन झाड़ू खरीदना भी शुभ माना जाता है? मान्यताओं के अनुसार दिवाली के दिन झाड़ू खरीद कर इसे पूजा के बाद अगले दिन से इस्तेमाल करना चाहिए। झाड़ू का अगर सही तरह से उपयोग किया जाए तो जीवन की कई तरह की परेशानियां दूर हो जाती हैं, क्योंकि इससे जुड़ी कई तरह की मान्यताएं भी हैं। कहा जाता है कि अगर आप झाड़ू का अपमान करते हैं तो इससे मां लक्ष्मी का अपमान होता है। यही कारण है कि कभी भी झाड़ू पर पैर पड़ने पर उसको छुआ जाता है। आइए जानते हैं झाड़ू से जुड़ी कुछ ऐसे ही धार्मिक मान्यताओं के बारे में जिनको जानना बेहद खास है। कहते हैं कि झाड़ू में धन संपत्ति की देवी लक्ष्मी माँ का वास होता है। ऐसे में दिवाली के दिन अगर स्थायी लक्ष्मी का वास चाहिए तो मंदिर में शुभ मुहूर्त में झाड़ू दान करनी चाहिए। दिवाली एक ऐसा त्योहार होता है जो किसी भी दिन हो आप झाड़ू खरीद सकते हैं, वरना शनिवार को झाड़ू लेना मना किया जाता है, क्योंकि शनिवार को झाड़ू की खरीदारी को अशुभ माना जाता है। इतना ही नहीं, अगर आप नए घर में गृह प्रवेश कर रहे हो तो घर में झाड़ू लेकर ही प्रवेश करना चाहिए। कहा जाता है कि झाड़ू को किसी खुले स्थान पर खुला रखना अपशकुन माना जाता है। कभी भी घर के मुख्य द्वार से किसी को झाड़ू नहीं दिखाई देनी चाहिए। अगर झाड़ू का उपयोग ना हो रहा हो तो उसे नजर के सामने न रखें। इतना ही नहीं, नॉर्थ दिशा की तरफ झाड़ू को छिपा कर रखना चाहिए। झाड़ू को कभी पूजा घर, भंडार गृह और बेडरूम में नहीं रखना चाहिए। अगर बेडरूम में आप झाड़ू रखते हैं तो शादीशुदा जीवन में परेशानियां आ जाती हैं।
इसके साथ ही झाड़ू को कभी भी खड़ा नहीं रखना चाहिए। बहुत समय से इस्तेमाल हो रही झाड़ू को घर में नहीं रखना चाहिए। इसके स्थान पर आपको नई झाड़ू लानी चाहिए। कभी भी झाड़ू को पैर से लांघना पार नहीं चाहिए। झाड़ू को कभी जलाना नहीं चाहिए, इससे मां लक्ष्मी का अपमान होता है। यानी कि झाड़ू का किसी प्रकार का अपमान कभी भी नहीं करना चाहिए। दीपक जलाते समय नीचे रख दे ये चीज, पैसों से हमेशा भरी रहेगी तिजोरी। हिंदू धर्म में पूजा पाठ को महत्वपूर्ण माना गया है। इस दौरान भगवान के सामने, तुलसी के नीचे और मुख्य द्वार के आसपास भी दीपक जलाए जाते हैं। दीपक की रोशनी से जहां निगेटिव एनर्जी समाप्त होती है, वहीं कई तरह के vastu दोषों को भी दूर करने में मदद मिलती है, इसलिए लोग सुबह शाम दीपक जलाते हैं। ज्योतिष शास्त्र में दीपक जलाने के कुछ टोटके भी बताए गए हैं। इन टोटकों को करने मात्र से घर में हमेशा सुख समृद्धि और शांति बने रहती है। शास्त्रों के अनुसार पूजा के दौरान देवी देवताओं के सामने दीपक जलाने से उनकी कृपा जल्द प्राप्त होती है। जब भी दीपक जलाएं तो घी का दीपक अपने बाएं हाथ की ओर रखें और तेल का दीपक दाएं हाथ की तरफ रखें। ऐसा करना शुभ माना जाता है। घर की उत्तर दिशा में चने की दाल के ऊपर तेल का दीपक जलाना भी शुभ माना जाता है। कहते हैं कि ऐसा करने से आर्थिक संकट दूर हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार अगर किसी व्यक्ति को बार-बार नजर लगती है तो दीपक के नीचे उड़द दाल रखनी चाहिए और इस दीपक को पश्चिम दिशा में स्थापित करना चाहिए। इससे नजर दोष से छुटकारा मिलता है। हिंदू धर्म में चावल को पूजनीय मानते हैं। पूजा पाठ में अक्षत के रूप में चावल का इस्तेमाल होता है। शास्त्रों के अनुसार दीपक के नीचे चावल रखने से धन दौलत की कमी नहीं होती है। गेहूं एक ऐसा अनाज है जिसे दीपक के नीचे रखने से कई तरह के लाभ होते हैं। इसे दीपक के नीचे रखकर दीपक प्रज्वलित करने से धन संबंधित समस्याओं से छुटकारा मिलता है। इसके साथ लक्ष्मी माँ और अन्नपूर्णा देवी की भी कृपा बनी रहती है। Diwali 2023 Lakshmi पूजा के बाद इन आठ जगहों पर दीपक जरूर रखें, परिवार में बरकत बनी रहेगी।
दिवाली के दिन कुछ विशेष स्थानों पर दीपक जरूर रखने चाहिए। इन जगहों पर दीपक रखने से माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है और परिवार में सुख समृद्धि और बरकत बनी रहती है। हर साल कार्तिक मास की अमावस्या तिथि को दीपावली का पर्व मनाया जाता है। दिवाली के दिन माता लक्ष्मी और श्री गणेश की पूजा होती है। इस साल दिवाली का त्योहार 12 नवंबर रविवार के दिन मनाया जाएगा। माना जाता है कि दिवाली की रात को माता लक्ष्मी धरती पर विचरण करती है। ऐसे में उनके आगमन की तैयारी के लिए लोग घरों को सजाते हैं और दीपक वगैरह जलाते हैं। ज्योतिषाचार्य की माने तो दिवाली के दिन कुछ विशेष स्थानों पर दीपक जरूर रखने चाहिए। इन जगहों पर दीपक रखने से माता लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है और परिवार में सुख समृद्धि और बरकत बनी रहती है। इन आठ जगहों पर जलाएं दीपक। दिवाली की रात घर के मुख्य द्वार पर दीपक जरूर जलाना चाहिए क्योंकि यहीं से माता लक्ष्मी का आगमन होता है। साथ ही द्वार को साफ सुथरा रखें और फूलों, रंगोली आदि से सजाएं। माता लक्ष्मी को ये चीजें बेहद प्रिय हैं। दिवाली की शाम को पूजन के बाद भंडार गृह में दीपक जरूर जलाना चाहिए। भंडार गृह माता लक्ष्मी के स्थानों में से एक माना गया है। अगर ऐसा किया जाए तो घर में अन्न की कभी कोई कमी नहीं रहती। धन का मतलब लक्ष्मी से होता है। जिस स्थान पर आपका धन रखा जाता है वो स्थान माता लक्ष्मी का होता है। उस जगह पर पूजा के बाद एक दीपक जरूर रखें। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होती है और घर में धन की कभी। आप जिस वाहन को चलाते हैं वो भी आपकी संपत्ति का ही हिस्सा है। उसके पास में भी एक दीपक जरूर रखें। इससे माता लक्ष्मी की कृपा रहती है। नल, कुआं या कोई अन्य पानी के स्रोत घर के पास है तो उसके पास दीपक जरूर जलाना चाहिए। माता लक्ष्मी को प्रकृति का रूप कहा गया है। ऐसे में जल प्रकृति के अभिन्न अंगों में से एक है। जल नहीं तो जीवन नहीं। अगर आपके घर के पास कोई मंदिर है तो वहां एक दीपक जरूर रखें। इससे भगवान का आशीर्वाद हमेशा आपके साथ रहेगा। अगर मंदिर नहीं है तो इस दीपक को घर के मंदिर में ही रख दें। पीपल के वृक्ष में 33 कोटि देवताओं का वास होता है। पीपल को नारायण का स्वरूप भी माना जाता है।
गीता में श्री कृष्ण ने स्वयं कहा है कि वृक्षों में मैं पीपल हूँ। पीपल के वृक्ष के नीचे दीपक रखने से माता लक्ष्मी बेहद प्रसन्न रहती हैं, क्योंकि वो दीपक नारायण को समर्पित होता है। एक दीपक घर के आंगन में मौजूद तुलसी के पौधे के पास रखना चाहिए। तुलसी के पौधे को माता लक्ष्मी का रूप माना गया है। इससे माता लक्ष्मी और नारायण दोनों की कृपा प्राप्त होती है। डिस्क्लेमर, इस लेख में निहित किसी भी जानकारी सामग्री गणना की सटीकता या विश्वसनीयता की गारंटी नहीं है। विभिन्न माध्यमों, ज्योतिषियों, पंचांग प्रवचनों, मान्यताओं, धर्म ग्रंथों से संग्रहित कर ये जानकारियां आप तक पहुंचाई गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। इसके उपयोगकर्ता इसे महज सूचना समझकर ही ले। इसके अतिरिक्त इसके किसी भी उपयोग की जिम्मेदारी स्वयं उपयोगकर्ता की ही रहेगी। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। कमेंट में जय मां लक्ष्मी लिखना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।